Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं जेड प्लांट के लिए एक ऐसा सल्यूशन बताने वाली हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप जेड प्लांट की खोई चमक को वापस ला सकते हैं। इसकी पत्तियों को लस ग्रीन, हेल्दी, चमकदार बना सकते हैं। पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी इसका इस्तेमाल करने से। और पौधे पे जितने भी मिली बग्स, कीड़े, चींटियाँ, फंगस इसकी ब्रांच पे जो भी लगी होंगी सब ख़त्म हो जाएगा। अभी सर्दियों में धूप की कमी की वजह से इसके ब्रांच पे फंगस लग जाते हैं, कुछ मिट्टी में भी फंगस लग गए होंगे। तो अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये सब प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, सभी चीज़ों का खात्मा होगा। तो आप इसे एक insecticide या बहुत ही पावरफुल फंजीसाइड भी बोल सकते हैं। बहुत ही असरदार है, पावरफुल है और बिल्कुल घरेलू चीज़ों से ही बन जाएगा। सभी के घर में वो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, उसके लिए आपको बाहर भी नहीं जाना पड़ेगा। तो चलिए देख लेते हैं कि उसे कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे लिए हैं कि कुछ किचन में इस्तेमाल होने वाले मसाले, और ये मसाले सभी के घरों में होंगे ही, सबके घर में इस्तेमाल होते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच लौंग लिया है, एक टुकड़ा दालचीनी का और आठ से दस काली मिर्च ली है। इन तीनों में से अगर आपके पास सिर्फ दो हैं तो दो का ही इस्तेमाल करें, कोई भी एक चीज़ नहीं है तो उसको स्किप कर सकते हैं, सिर्फ दो का इस्तेमाल करें और इसे अच्छी तरह से क्रश कर लें। ये मसाले हमारे हेल्थ के लिए तो बेनिफिशियल हैं ही, एक एंटीबैक्टीरियल की तरह काम करते हैं, इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। उसी तरह ये प्लांट्स के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं, प्लांट्स की ग्रोथ में ये काफ़ी हेल्प करते हैं। क्रश करने के बाद इसे एक ग्लास पानी में आप पूरा डाल के मिक्स कर दें, अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे ढक के आप 24 घंटे के लिए या फिर दो दिन के लिए भी रख सकते हैं या 24 घंटे बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों में से कोई भी आप या तो 24 घंटे बाद इस्तेमाल करिए या दो दिन बाद। तो ये देखिए दो दिन के बाद की क्लिप है। तो मुझे कल टाइम नहीं मिला तो इसलिए मैं दो दिन बाद इसको इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसका देखिए कलर बिल्कुल रेड हो गया है। जितने भी हमने मसाले डाले थे सबके तत्व अब इस पानी में आ चुके हैं। तो अब ये एक पावरफुल insecticide बनके तैयार है। अब इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको क्या करना है कि इसे छान लें, क्योंकि हमें इसका स्प्रे करना है। तो स्प्रे करने के लिए अच्छी तरह से छानना ज़रूरी है। ये देखिए इसका कलर और इसे स्प्रे बॉटल में इस तरह से डाल लें और फिर इसमें आप चार से पाँच गुना पानी मिला लें। इसको डाइल्यूट करना भी बहुत ज़रूरी है, डायरेक्ट कभी भी इस्तेमाल ना करें, इसको डाइल्यूट कर लें और मात्रा का भी आप ध्यान रखें। चार गुना पानी तो आपको लेना ही लेना है, आप पाँच गुना भी कर सकते हैं। तो मैं चार ग्लास पानी इसमें डाल रही हूँ और अब पानी मिलाने के बाद इसको आप अपने पौधे पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको प्लांट्स पे स्प्रे कर देते हैं। तो अभी मैंने कुछ दिन पहले जेड प्लांट के लिए एक फर्टिलाइज़र शेयर किया था और उसके इस्तेमाल से देखिए इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो रही है। जो पत्ते झड़ गए थे अब उसमें नई नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल करके भी हम अपने पौधे को स्वस्थ रख सकते हैं। वैसे तो जेड प्लांट बहुत ही लो मेंटेनेंस और हार्डी प्लांट है, बहुत ज़्यादा इसकी केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। आप इसे तीन से चार घंटे की धूप में रखें और पानी का ध्यान दें, पानी इसे बहुत ही कम देना है। जब मिट्टी सूख जाए तभी पानी दें। पानी ज़्यादा होता है तभी ये प्लांट ख़राब होने लगता है, पत्तियाँ पीली होने लगती हैं, झड़ने लगती हैं। तो इस बात का भी ध्यान दें। और मिली बग्स और चींटियों का थोड़ा सा इस पर अटैक हो जाता है तो ये इस तरह से घरेलू कीटनाशक बना के आप अपने पौधे पे इस्तेमाल कर सकते हैं महीने में एक बार। तो ये देखिए मैं एक एक पत्ते पे इसका स्प्रे कर दे रही हूँ, मिट्टी में नहीं डालना है, स्प्रे करने से ही मिट्टी में ये चला जाएगा। तो आप अच्छे से सारी ब्रांच पे, पत्तियों पे इसका स्प्रे कर दें और अगर मिली बग्स लगे हों तो वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा डालें और हर पंद्रह दिन पे अगर मिली बग्स या चींटियाँ लगी हों तो पंद्रह दिन में एक बार डालें। और अगर पौधे पे कोई भी इस तरह का अटैक नहीं दिख रहा है तो भी महीने में एक बार अगर स्प्रे करेंगे तो एकदम स्वस्थ रहेंगी, इसकी पत्तियाँ चमकदार होंगी और इसकी ग्रोथ भी बढ़ेगी। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि आप इस सल्यूशन का इस्तेमाल सिर्फ जेड प्लांट पे ही कर सकते हैं, आप इसे किसी भी पौधे पे स्प्रे कर सकते हैं जिसमें भी मिली बग्स चींटियाँ लगी हों या नहीं भी लगी हों तो एक insecticide फंजीसाइड के रूप में आप किसी भी प्लांट पे इसका प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ही पावरफुल है और सभी के घरों में ये चीज़ें मिल जाती हैं। हमारे हेल्थ के लिए भी आप जानते हैं मसाले बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं और ये प्लांट्स के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। आप इसे तुलसी के पौधे पे स्प्रे करिए इसका, तो उस पर भी जो भी कीड़े वगैरह लगे होंगे सब ख़त्म हो जाएंगे। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल करके अपने पौधे को स्वस्थ बनाइए। और वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.